तो आज हम देख रहे हैं बच्चों 11th class के 7th chapter का part 5 जिसमें हम पढ़ेंगे आज earth warm के बारे में यानि कि आज हम पढ़ेंगे catchway के बारे में जो की जो कहते हैं ना farmers का friend होता है यानि कि जो किसान है उनका सबसे अच्छा दोस होता है क्योंकि वो मिट्टी को ऊपर नीचे करता है और उपजाओ बनाता है आज हम उसी के बारे में पढ़ेंगे उसकी आंत्रिक सरशना क्या है कैसे-कैसे उसके अंग और अंग तंद्र कारे करते हैं तो इंट्रेस्टिंग है न टापिक, तो बने रही है मेरे साथ में, बच्चों इसके अलावा एक और बात, बहुत सारे बच्चों के ये questions आते हैं, कि क्या हमारे इस वाले इयर में केचवा important है, क्या, क्या इसमें question आते हैं, तो बच्चों जैसा कि मैं आपको हमेशा कहती हू कि कभी भी जो भी पढ़ाया जा रहा है, वो कहीं न कहीं, कभी न कभी जरूर काम आता है, क्या पता इसमें से दो नंबर का भी question आ जाये तो, वो दो नंबर भी तो हमारे हैं न, हम क्यों उसको lose करें, समझने बात को, तो important तो है, और समझ में भी आ जाएगा कि हाँ, जो औ अपने किसानों के दोस्त की बारे में बद करें, तो उसको पढ़ना तो very important है न, तो पढ़तें, तो केच्वा, यह है एनलीडर संग का सद्से होता है, तो बच्चों, जब प्रानी जगत हमने पढ़ा था, आप और extra information लेना चाहते हैं, तो प्रानी जगत एक बार वापस से देख लिजेगा कि आनलीडर संग में हमने क्या-क्या features देखेतें, क्या-क्या characters देखेतें, तो आपको केच्वे के बारे में लिखने के लिए और चीज़े मिल जाएगी, कि हो किस संग का है, क्या है, किस तरीके का है, तो जो केच्वा है वो आनलीडर संग से, यानि कि जो फाइलम है, उससे क्या करता है, बिलॉंग्स करता है, इसके इलावा आप पूरी इसके एक वर्गी करंट बना लिजेगा, क्या ओर्डर है, क्या फामली है, क्या फाइलम है, ये सब चीज़े भी, आवास वे सभाव, ठीके, आवास कैसा है, किस तरह का habitat है, किस तरह का इनका जो कहते हैं, habit और habitat, यानि कि सभाव कैसा है, और इसके साथ में इसका habitat कैसा है, that means उसका आवास कैसा है, तो केंच्वे, इस तरिये अकशेरिकू प्रानी होती है, आ कशे रूकी यानि की इनमें जो कशे रूकी दंड है वो प्रेजेंट नहीं होती है ये नम मिट्टी की उपरी सतह में निवास करते हैं बच्चो ये चीज और ये चीज समझने के लिए मैंने आपको बताई दिया है कि प्राणी जगत में अपने पढ़ लिया है चैप्टर फोर्थ में अच्छे से तो आप वहां से और अच्छे से रिकॉल कर सकते हैं ताकि आपका बेसिक और ज़्यादा स्ट्रॉंग हो जाएगा ये नम मिट्टी के उपरी सतह में निवास करते हैं कायन का हैबिटाट कि जो नम मिट्टी होती है जो खोकली मिट्टी लाइक होती है जो एकदम गीली गीली से जिसे उठाएं तो एकदम अपन को लगे कि अरे तो जमी भी नहीं है वहां पर केश्वे मात्रा में पाए जाते हैं कैसी मात्रा में अधिक मात्रा में ये दिन के समय में जमीन के अंदर इस्थत बिलो में रहते हैं यदि हम बात करें इनके रहने के सभाव के बारे में तो दिन के समय में ये कहते हैं जो बिल बनाते हैं मिट्टी के अंदर ठीक है वहाँ पर ही रहते हैं क्योंकि ये मिट्टी क छेद कर और निगल कर बनाते हैं मतलब मिटी को निगल करते हैं जो पेशनी अब आगे पढ़ोगे उसको डाजस करते हैं वहाँ पर और मिटी को खोते रहते हैं जो इनका आगे का जो मुख होता है उससे यह खोते रहते हैं कैसे अभी बात करेंगे केच्वे अपने द्वारा एकत्रित जो सर्जी मल है ठीक है जो इनका जो सर्जी माटेरियल होता है जो एक्सक्रेटरी प्रोड़क्त होता है उस प्रोड़क्त को क्या करते हैं जो कि क्या करें तब ही तो कहते हैं यह क्या करते हैं वर्मी कमपोस्ट बनाते हैं क्या बनाते हैं यानि कि कास्टिंग करते हैं, वर्म कास्टिंग करते हैं, वर्मी कमपोस बनाते हैं, कैसे बनाते हैं, जो अपना मल है उसको इखटा करते जाएंगे मिट्टी में, और इसे क्या होगी, तो मिट्टी को खोते रहते हैं, खोते रहते हैं, और उपर से अपना मल भी खटा करते तो वहाँ पर क्या बन जाएगी खाद बन जाएगी जो कि उस मिट्टी को उपजव बनाने में हल्प करती है अब इम्पोर्टिन फ्रेटिमा और लैंबरिकस सामने भारती केच्वे हैं आपसे पूछा जा सकता है भारती केच्वे कौन-कौन से होते हैं तो यहां पर यह जो ह सिलेटि लान सीटे हैं। जो पोसिटेड पोस्टेनों पार्ट है कैमैं जो गुदा होता है गुदा होता है। जो बी प्रोड़क्त है बाहर निकलता है रिजश कaurין à smj पढ़ेंगे डिटेल आकारे की, है ना, यानि कि अब हम उसके बढ़ेंगे structure के बारे में, shape के बारे में, वो भी कौन से internal, यानि अनौट में पढ़ने वाले हैं, उसके शारीर के बारे में पढ़ने वाले हैं, आकरती, इनका शरीर लंबा और बेलनाकार होता है, इनका जो शरीर है वो बच्चों को कैसा होता है, लंबा होता है, और tubular होता है, यानि कि बेलनाकार होता है, खंड, यानि कि हमको बता है, जो केचवे होते हैं, जो आर्थवर्म होते हैं, उनकी जो structure है, ये कैसी है, देखो, segmented है, यानि ये segments में डिवाइड होते हैं, तो लगबग 100 से 120 समान समखंडों, समखं तब जो इसका शेफ होगा, वो दूसरे खंड का भी होगा, वो तीसरे खंड का भी, चौते खंड का भी, पांच होगा, यह समान खंडों में विभाजित होते हैं, जिनको हम बोलते हैं, मेटामीर्स, इंपोर्टिंट है यह, ठीके, पूछे जाता है कि जो मेटामीर्स है, वो क्या होता है खंडों में विभाजत होता है जिनको हम मैट्रामियर्ष कहते हैं और इनकी संख्या लगबग 100 से 120 होती है कलर, कलर इनका किस होता है red to brown यानि लाल से भूरे रंग की तरफ जाते वे इनका जो वर्नक है वो कैसा है लाल से भूरे रंग की तरफ जाता है इसलिए इनका जो रंग है वो कैसा है लाल भूरा होता है Red to Brown color होता है या Red Brown color होता है सते है अब इनकी जो सते है बच्चों देखो कभी जो कभी हम लोग समझ नहीं पाते हिंदी में भी हम पढ़ते हुए हिंदी के शब्द नहीं समझ पाते एक होती है प्रस्ट सत्य एक होती है अधर सत्य एक होती है यहां लिख दो प्रस्ट सत्य एक होती है हमारी अधर सत्य ठीक है तो जो प्रस्ट सत्य है प्रस्ट यानि पीछे वाली भाग और अधर यानि की आगे वाली भाग, तो हमारा जो आगे है वो कौन सा है ये वाला पार्ट, जो मैं आपसे रूबरू हो रही हूं, आप मुझसे रूबरू होंगे, भई आप पीछे देख करके तो ऐसे देखेंगे नी, मुझे ऐसे थोड़ना देख सकते हो, या मैं आपको सकती हो मुझे मुड़ना ही पड़ेगा, टरन हो नहीं पड़ेगा, मेरा आगर भाग में अपने वेंट्रल पार्ट, जो अपना अगर भाग वो कैसा आता है? wentral part यहां क्या है Weintral, ठीक है, और जो मेरा यह बैक साइड है जो पीछे वाला भाग है वह 가ूं सवा कहलता है हमारा दोर्सल क्या कहलते है डोर्सल, तो इसी तरीक Casey से हमें पता लगाना है कि जो सत्य है केचव werd की जो आर्थवॉम की जो सते है, कौन सी ventilator और कौन सी dorsal है, कौन सी pras去 सते है और टान सी अधर सते हैं, यह हमें देखना है, तो बच्चो जब भी हम केचवा देखते हैं, ठीके, यह जो अभी segmented तो पूरा ही होगा, ठीके, हाँ है न, यह segmented तो पूरा होगा, कैसे पता लगेगा कि यह dorsal तो देखो जैसे हमारा मुख है और तो इसका भी मुख है वो नीचे की तरफ होगा तो जहां पर अंग वाला पार्ट होगा जैसे इसका प्रजणन तंत्र होगा है ना इसकी जो अंग तंत्र होंगे वो नीचे की तरफ होंगे तो यह जो नीचे वाला पार्ट है वो कौन सा हो कर दो दॉसका डॉसल पार वहां पर डाक लाइन होगी तो आपको केच्वें को देख तो आपको केच्वेट को देखके पता लग सब्सक्राइब आप से पूछा जा सकता है लैब मेभी केचवा लो इसका डॉर्सल पार्ट बताओ इसका वेंटल पार्ट बताओ कैसे सर्च करोगे जब डॉर्सल पार्ट की बात होगी तो डाक लाइन होगी जब वेंटल पार्ट की होगी तो वहां पर उसके अंग होंगी जो अभी आगे प विभेदित कर सकते हो कौन इसा डॉर्सल पाथ और कौन सा वेंटल लाइज देखा है कि ये देखो color change कर लूँ पहले ये लो कर लिया ये हमने देखा canchway का part canchway पर आपको ये line दीख रही है ये जो red अदे भाई ये देखो ये जो बीच में एक रेखा दीख रही है आपको ये देखो, ये वाली देखा है, हाँ, ये ये डौड सल बोले तो प्रस्टर सत्य को दशाता है. इसके अलावा जब हम इधर वाले बात की करेंगे. यहाँ पर इसका यह क्या है? रन्द रहे है, और आदर यानि कि सकी अधर सते है क्लियर यहां तक की बात समझ में आगे चलते हैं क्या हो रहे हैं अब मुख ठीक है मुख जो है वो शरीर की अगर भाग पर मुख वे पुरो मुख होता है यहाँ पर बच्चो स्पैलिंग गलत हो गई है क्यों कि यहाँ पर प्रोस्टोमियम यहाँ पर टी आएगा शरीर का अगरभाग और पुरो मुख होता है अब क्या होगा पुरो मुख क्या है पुरो मुख एक समेंदी सरशना है यानि कि एक संसिबल स्ट्रक्चर होता है एक पाली लोब में मुख को ढखने वाली एक फानन नुमा सरशना है जो मुख है ठीक है यह जैसे लिप्स है हमारे है ना यह क्या कर रही है हमारे माउथ को कव कि और यह चुआ हैं तो केच्वे के ऊपर यह जो नीचे वाल पाठ यह यहाँ पर सक Tribal को को यह फानन फ्रदा को क्रमी को ईसमें अंदर रेंग कर जाने में मदद करती तो यहां देखो एक बड़ डाइग्राम क्लेर हो जाएगा अच्छे से इधर देखो यह जो पहला वाला पार्ट है यह वाला जो पार्ट है जो क्या कर रहा है मिट्टी को खोदरें का काम कर रहा है मिट्टी को ऐसे ऐसे हटाता है और अंदर रेंग कर जाता है मिट्टी को ऐ रहा है मिट्टी को हटा कर उसको रेंग कर अंदर जाने में help कर रहा है next जो खंड देख रहे रहे हो आप के यह है इसका पेरिस्टोमियम परितुंड अब क्या हो रहा है यहां पर जो परितुंड है शरीर का पहला खंड आप से देखो पुरो मुख और जो परितुंड है उसमें कन्फ्यूज नहीं होना है मुख पुरो मुख परितुंड मुख परिमुख और परितुंड तीन बात पड़ी मुख सबसे आगे बला पाट उसके उपर एक फाननुमा सरशना है जिसको हमने पुरो मुख बोला जो की मिटी में रैंक कर जाने में उसको हेल्प कर रहा है फिर हमने बोला जो प्रत्थम खं परितुन्ड है वो क्या है उसका परितुन्ड कहलाता है आगई बात समझ में तो शरीर का पहला खंड परितुन्ड यानि पैस्टोमियम कहलाता है जिसको मुख में उपस्तित होता है जो क्या होता है जिसके अंदर इस परितुन्ड में इसका पूरा क्या है यहां पर यहां पर सोला खंड कलर चींज करने का बहुत दिखत है यहां पे क्या होगा इन में चौदा से सोलवे खंड बच्छो याद रखना है आपको यह जो प्रत्थम खंड है ठीक है जो पहला खंड है वो किसको दिखा रहा है अपना परितुंड को हाँ है ना जिसके अंदर क्या है मुख है फिर परियानिक हमने देखा चौदा से सोला ऐसे लिखते जाना है आपको परियानिक क्या है चौदा से सोलवा खंड है ऐसे करके साइड में यह तो पढ़ते जाई रहे हैं साइड में शौट नोट्स बना लो पहला खंड परितुंड जिसमें मुख होता है चौदा से सोला को इन में चौदा से सोलवे खंटक चौडी गुलाकार पट्टी होती है इन गृत्तिक वाले खंडों को इन ग्रंतिल उत्तक वाले खंडों को हम क्लाइटेलम कहते हैं क्या कहते हैं क्लाइटेलम क्या कहते हैं क्लाइटेलम इस प्रकार शरीर का जो तीन प्रमुक भाग होते हैं अगर पर्यानिक और पश्य पर्यानिक खंडों में विभाजित होता है आईए देखते हैं, in the diagram, क्या हो रहा है diagram में, कि ये आप देख रहे हो, ये भाग देख रहे हो, यहाँ पर ये देखो एक अलग से shape लग रही है, है ना, और ये कौन सा भाग है, 14 से 16, ये जो खंड है, वो कौन से है, ये जो पूरी shape देख रहे हो, यहाँ पर 14 से 16 खंड है, और ये गोलाकार सरच्णा है, जिसको हमने क्या बुला, क्लइटेलम, परियानिक, अब इसके उपर वाला जो भाग है, ये जो भाग देख रहे हो, परियानिक का उपर वाला भाग, ये कहलाएगा अग्र परियानिक, अगर पर्यानिका और ये हो जाएगा हमारा क्लाइटेलियम यानि कि पर्यानिक जो ये इतना सारा नीचे वाला भाग है ये कहलाएगा हमारा पश्य पर्यानिक यानि कि ये तीन खंडों में बढ़ गया क्लाइटेलियम, प्रो और प्री और प्रो ये हो गया हमारा प्रो क्लाइटेलियम, ये हो गया हमारा प्री क्लाइटेलियम और ये हो गया हमारा क्लाइटेलियम क्लेर कहानी आया समझ में यहां तक अपने दम क्लियर हो गया पहला हमने देखा फॉस्ट वाला जो खंड था वो परितुन जिसके अंदर मुख प्रिजेंट होता है फिर हमने देखा चौदा से सोला एक गोलाकार सरशना है इसको हमने क्लाइटेलियम बोला अगर भाग जो है वो अगर क्लाइटेलियम जो पीछे वाला भाग है वो पच्छ क्लाइटेलियम चौदा से सोला में प्रिजेंट होता है यहां तक की बात क्लियर हो गई है या नहीं नोट्स बना लेने हैं, खंडों के अकॉर्डिंग, कारे के अकॉर्डिंग, clear फिर हमने बुला शुक्र ग्राही का रंदर, शुक्र ग्राही का रंदर जो है पास से नो खंडों में अब परितुंड पहला खंड, ठीक है? फिर 14-16 खंड में हमने पास पर्यानिक देखा फिर 5-9 खंड में हमने देखा शुक्र ग्रही का रंद्र जो शुक्र ग्रही का रंद्र है वो कहां पर है? 5-9 खंड में होता है अंतर खंड एक खाचों में अधर पार्षविय अधर यहाने अधर पार्षविय पीछे की तरफ भाग में चार जोडि शुक्र गाई का स्थित होती है जिसको हम बोलते हैं इस पर mythochological apparatus, इस पर methodographical apparatus खहते हैं यह 5-9 खंडों में पाई जाती है, अगर से पच्छ भग की तरफ, कैसे आओ डाइग्राम में देखें, यहां पर कहा गया, यहां पर अभी दिखाई नहीं दे रहा बचो, लेकिन अभी अपनी जो next वाला जो आएगा, नेक्स डाइग्राम आएगा उसके अंदर शुक्र गाईकरन देखते हैं अभी इपन इधर भी नहीं है क्योंकि यह वोई डाइग्राम है कोई बात नहीं जब अपन अंतर बित्ती पड़ेंगे ठीके उसके अंदर अपने पास आएगा मैं आपको वैसे इसमें बता देती हूँ अपन वैसे भी तो देख सकते हैं यहां पर जो हुगा ना बच्चो अधर से पार्शल सतर पे यहां पर अपने हुगा क्या इस तरह का स्परमेथो अतिकल यह रहा यह रहा बच्चो अब के इंगलिश का प्रॉबलम होता है ना यह देखो एक यह जो है यह तो जनन छितर है यहाँ पर ऐसे खंड होता है खंड में एक, दो, तीन, चार कैसे बोल रहा है यह चार जोडी ये चार जोड़ी है ना हो गया चार जोड़ी तो पांस से नो खंडों में इस तरह से चार जोड़ी शुक्र ग्राही का पाई जाती है जिसको हम इस पर वो ethical apparatus कहते हैं ये जब अपन अंतर देवित्ती बढ़ेंगे इसकी तब आपको समझ में आएगा अब मादा जनन छिद्र का है चौदवे खंड की मध्य अधर रेखा परसित होते हैं ठीके ये देखो ये जो चौदवा खंड है उसकी मध्य अधर ये मादा जनन तंतर ये एक होता है सिंगल ठीके जो आपने पढ़ा दा क्लाइटेलियम का होता है 14 से 16 हाई ना हमने ये शोला और चौदवे पर ही और चौदवे खंड पर ही मादा जनन रंद यानि कि जब आप एक से जितने भी शक खंड के आप लिखोगे एक खंड पे कुछ बताया मुख बताया फिर एक से तीन पर बताय जब अभी आहां ना पड़ेंगे उसमें भी एक से तीन में क्या है च तो इस तरीके से जितनी भी पहले खंड में चीज़ है वो आपको पता लग जाएगी है ना गोड आइडिया ये महनत मैं कर सकती थी मैं चाहती तो मैं कर सकती थी लेकिन मैं नहीं करूंगी क्योंकि कुछ तो मैं समझा रही हूं आपको समझ में आ रहा है तो आप ऐसे कर सकते हो चाहो तो आपकी उपर है करोगे तो आपका ही फायदा है ना जनन छिद्र एक जोड़ा आठवे खंड अठार्वे सौरी अब क्या है क्लाइटेलियम के नीचे भई 15-16 तो खतम चौदवे में आपस मादज जनन छिद्र आ गया लेकिन जब अठार्वे खंड यानि पच्छ ग्लाइटेलियम का अठार्वा खंड जो है उदर अधर पार्षब में यह देखो यह अधर पार्षब में क्या है नर्जनन रंद रहे नर्जनन छिद्र रहे अधर और यह पाए जाते हैं फिर बोल रहा है व्रकक रंद यानि कि जो हम नेफ्रोंस की बात कर रहे हैं किड़नी की बात कर रहे हैं नेफ्रोंस की जो किड़नी में नेफ्रोंस होते हैं उसकी बात कर रहे हैं अधर तल पर यानि कि वेंट्रल साइड पर जहां पर प्रजनन तंत्र पाए जा रहा है अधर तल पर लगब लिकाएं शरीर के बाहर की और खुलती हैं, यानि कि जो उस सर्जीकाएं हैं, इन रंद्र जो होते हैं, जो छिद्र होते हैं, वो पूरी इसमें पाये जाते हैं, और वो बाहर की तरफ उस सर्जीकाने लिकाएं को खुलने में हेल्प करते हैं, क्लेर ही हां की बात, शुक, शर कि नहीं आया क्या मैं शुक को प्रतम खंड पर बता सकती हूं नहीं तो कहां कहां पर शुक प्रेजंट नहीं है तो बच्छो पहले खंड पे और जो लास्ट खंड उस पे और जो परियानिक यानिकी लाइटेलियम पर जो है आंतिम खंड और प्रिधम खंड पर उसको छोड़ करके पूरो जो कि एचविए के फ्राग्मेंट से उस पर शुक पाए जाते हैं और यह शुक के आप करते हैं चूटी-चूटी ऐसे देखो यह जो ऐसे इसकी संशना है इस पे ऐसे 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 प्रेज़न होते हैं ऐसे कि ते प्रते खंड के मध्यें सित उपुकला गर्त में ध्षय को अर्क रहेंगे चलने को यह करेंगे उसको है अब ट्रेयर होगी बार हुगा अब क्या होगा ओच्छोटी बाल के समान सरशना है जो एक है लाइक स्ट्राक्चर होता है क्यों कि चट्टी चटी पाहो थे इसको सिकोड़ भी सकते यह open भी हो सकते हैं और यह क्या करते हैं एक भूमिका अधा करते हैं यहां तक यहां तक क्लियर तो हम्ने कह बम स्कोtest हो लिगा कहां पर प्रथम उसको पर ना और उसका जब загlut वीक है वहां और अनतिम खंड को चोड़ करके पूरे बोडिमें अभी हमने पढ़ लिया कि उसकी भाहरी आपारी की सह सहीं। तो उसकी ड değerबित्त की का यह है खेच उप्तवचा कहते हैं, क्या कहते हैं, एपीडर्मिस, उप्तवचा कहते हैं, इसके नीचे अधीचर्म, है न, उसके नीचे क्या होगा, अधीचर्म होगा, फिर दो पेशिये होंगी, जो कि गोलाकार होंगी, और लमवत होंगी, दो पेशिये, और उसके बाद में, सबसे हम बोल रहे हैं, कहां गई, उप्तवचा, है ना, एपिडर्मिस, उप्तवचा, उसके नीचे हमने बोला, एक अधी चर्म है, यानि एक लेयर और है, है ना, इसको हम बोल रहे हैं, अधी चर्म, फिर बोल रहे हैं, दो पेशिये, दो पेशिये पाई जारी है, जो पेशिये है वो कैसी है गोलाकार है और लंबवत है गोलाकार है और लंबवत है ये दो पेशी पाई जारी है फिर इसके नीची की और जो सिलोम होती है इसकी जो देह गुआ होती है उस पर एक बित्ती पाई जारी है ये जो देह गुआ है उस पर एक उपकला भी पाई जारी है clear हो गया त आपको पता है जितने वी ओर्गन में स्तम्बकार उपकला की है कौन से प्रकार की है, इस्तंभकार उपकला, यानि की जो अधी चळम है, शॉरी, जो उपतवचा है, ये किसके बनी है, कौलियूम नार, एपी थीलियम, कौलियूम नार एपी थीलियम टीशू से मिल कर बनी हुई होती है, ठीक है आया समझ में कि जो इसका उपर वाला जो सबसे त्वचा है जो इसकी अधी चर्म है जो अधी चर्म यानि कि नीचे वो किस से बनी हुई है कॉल्युम नार अपी थीलियम टीशू से मिलकर बनी हुई है में बॉलने में मिस्टेक अर्जाते हैं लेकिन यदी हमें अपनी गलती समझ में अजया और इसको सुधार ले तो वह हमारी क्या है समझदारी है मुझे लगा मैंने गल्ती करी तो आए हैंडल इट ठीक है आपको ऐसा लगता है तो आप मुझे बता सकते हो कभी-कभी मैं शब तो हमने क्या बोला कि अधिचर्म इस्तंभाकार उपकला की बनीवी होती है और क्या हुआ जिसमें अन्य प्रकार की कोशिकाएं कौन-कौन सी जैसे हमने बोला था सिक्रेटरी ग्लेंड्स जो अफ्शोषन और स्थ्रावन में हेल्प करती है तो इस्त्रावी ग्रन्ती कोशिकाएं भी इसमें प्रेजन्ट होती है कि इसमें अधिचर्म में जो कि कॉल्मनार एपिथीलियं का बना हुआ होता है अहर नाल अब हम इसके बारे में क्या पढ़ें इजी है, इंपॉर्टेंट है, क्वेशन आते हैं बहुत सारे, तो फोकस होने है, ठीक है, शरीर के प्रथम से अंतिम खंड तक एक लंबी सीधी नली के रूप में उपसित होती है, यह देख रहे हो आप, इसका पूरा शरीर है, तो यह प्रथम है, इसका जो मुख है, वहां स ने बताया था, जो डाल्स सिस्टम होता है, जो आन ओल होती है, वो मौत से स्टार्ट होती है, और एक्स्प्रीटरी सिस्टम है, हुआ पे खतम होती है, यह मेने आपको पहले णिसक्रम किया था, तो मुख से आपने on a P. प्रथम खंड पर मुख उपसित होता है, जो मुख गुआ में होगी, जो पूरा है, हमारा एक मुख गुआ ही है, हाँ है ना, मुख गुआ, अब ये प्रथम खंड में आ गया, लिखते जाओ बच्चों साइड में, खंड मेंने आपको बोला ना, बहुत एजी हो जाएगा, सीरियसली, है ना, ये बात मान लो, आप खंड से लिखते जाओ, प्रथम खंड पे क्या क्याया, सेकेंड पर क्याया, एक सी प्याया, एक से तीन में क्याया, पांस से छै में क्याया, और लग-लग color pen रखो ताकी, कुछ भी चीज woh, मैशब ना हो, मिक्स ना हो, खिटड़ी ना बन जाए, ठीया होती है, क्या होती है, एक स से तीन तक मुख गुआ है तो मुख गुआ होती है जो कि ग्रसनी की तरफ अग्रसर हो रही है और चौथे खंड में खुलती है यानि कि जो ग्रसनी है वो कैसा होगा चौथे कंड पे ग्रस्णी का आ गई, चौथे खंड पे, देखें फिर ग्रसी का अब क्या हुआ, जो ग्रस्णी है चौथे खंड से एक छोटी संक्री नलीका में खुलती है बही मुख, मुख गुआ, ग्रस्णी, ग्रस्णी के बाद ग्रसी का ग्रसी का, जिसे हम ग्रसी का कहते हैं, ये कहां सभी चौथे पे ग्रसनी थी, पांचवे से साथवे पे, पांचवे से साथवे खंड में क्या मिल गई हमें हमारी ग्रसी का, किसकी ग्रसी का, मेरी नहीं, आपकी नहीं, केचवे की, ठीक है, तो केचवे की ग्रसी का हमें कहां स चंज करना पड़ेगा भई यह देखो यहाँ पर अपना मुख हो गया फिर मुख कौन से नंबर पे एक पे क्रास नी ग्रसणा से पहले वुख गुआ यानि कि हमारी एक से तीन तक फिर चौथे नंबर पे हमारी ग्रसनी फिर ग्रसी का हमारी पांचवे से साथवे नंबर पे है ना फिर आया पेशनी पेशनी हमारा क्या हुआ 8, 2, 9 पेशनी हमने क्या बोला बच्चो एक मिनिट कलर चेंज करना पड़ेगा तो यह 8-9 खंड तक पाई जाए दिए पेशनी जो है वो 8-9 खंड पे पाई जाएगी यह सड़ी पत्तियों जैसा कि हमने बताया था जब सबसे पहले स्टार्ट किया था ना केचवा मैंने बताया था एक पेशनी होती है जो कि यह सड़े गले पत्तों मिट्टी जो निगल जाती है वो पेशनी में पच जाती है तो यह सड़ी पत्ती और मिट्टी आदी के कणों को पीशने में हेल्प करती है सीधी सीधी बात है जो गिजर्ड होती है उसका कारे पुछा जाता है खंड पूछ लिए जाते है कौन से खंड में उपसित होती है उसका कारे बताईए तो आठ से नवे खंड में प्रेजन्ट होती है और इसका कारे क्या है किसी भी चीज को पाच मलब पीशने का काम करती है एक गिजर्ड का काम करती है आमाशे अब आमाशे, पेशणी आमाशे में खुलती है जो पेशणी है, यानि कि नवे के भाद में जो आएगा वो कहा हैगा? आमाशे आएगा आमाशे 9 से 14 खंड तक इससेत होता है तो जो आमाशे है ये कहов गा? 9 से 24 खंड पे और आपको पता है चौदा से सोला खंड पर क्या होगी हमारी परियानिक यानि कि क्लाइटेलम है ना चौदवे से सोलवे पर क्या होगी हमारी क्लाइटेलियम और नौ से चौदा पर क्या है हमारा आमाश है यानि केच्वे का आमाश है यह हमारा बोल रही हो आप समझ रहो ना किसी पे cross question नहीं करना आम में चीज़े सीखनी है in a local language हाई है ना मैं ऐसे पढ़ाना चाहते हूं जैसे आपन बात कर रहे हूं हाई है ना ताकि stress ना हो हाँ तो के आमा शेह 9-14 खंड में इस्तित होगा केच्वे का भूजन सडी गली पत्तियां मिट्टी में मिशित carbonic पदार् जो celsipharis grantia यह जो यूमस है यूमस बोले तो जो सडा गला पदार तो तो उसको यूमस कहते है ठीक है इस यूमस में जो उपस्तित यूमे कामल है उसको क्या करता है यह अपगटित कर देता है ठीक है यह जो हमारी calciferous जो गरंथियां है यूमस को क्या करेगा जो भी अब आत्र पंद्रवे खंड से प्रारंब होकर अब देखो आत्र जो है यह कहोंगी पंद्रवे खंड से आरंब होकर अंतिम खंड तक चलेगी यानि कि यहां तक जो उसका लास पाट आएगा गुदा वहां तक क्या चलेगा आत्र चलेगी क्या चलेगा आत्र चलेगी तो पं बवत नलीका के रूप में मिलती है कौन आत्र किस की केचवे की 26 खंड में आत्र में एक जोडी छोटी और एक शंक्वाकार आंत्रिकार अंधनाल निकलती है तो यह अंधनाल जो है यहां देख रहे हो लिखा हुआ है आंतनाल पूर्वभाग और आंत्र अंतनाल ठीक है तो ज तोटी होगी और शंक्वाकार होगी जिसको हम क्या बोल रहे हैं आंत्र अंधनाल कह रहे हैं जो 26 वाले सेग्मेंट पे प्रेजेंट होगी आत्र का विशिष्ट गुण 26 खंड से प्रारम होकर होकर आपसे पूछा जा सकता है कि जो आहर नाल है यह आत्र है उसको जो सबसे विशिष्ट जो कारे शुरू होता है जो वक्ट शुरू होता है वो कौन से खंड से स्टार्ट होता है जो कि आपने देखा है जो आत्र वलन है आत्र अंध वलन है वो 26 से स्टार्ट हो रहे है तो इसका इंपॉर्टेंट पार्ट भी 26 से स्टार्ट होगा है मैं राइज फि कि पढ़ा और खतम कर दिया नहीं इससे क्वेशन आते हैं कि जो विशिस्ट गुणे वो 26 स्टार्ट होता है लेकिन अंतिम तक होता है बट जो तेशव और पच्चिसव खंडे उसको छोड़ करके 26 से लास तक चलेगा क्योंकि हमने पढ़ा है आत्र जो स्टार्ट होती है वो चाहिँ एसे और नहीं की सटेव पर आंत्रिक वलं भिति भंज पाए जाते हैं जिसको आत्र वलं टाइफू सौल ठिक है टिफलो सौल सौरी कितए टिफ़्लो सौल करते हैं क्या कहते है टिफलो सौल यह सक्ची वाला इंपॉटेंत है इसको बार-बार देख लेना ठीक है प्रेजेंट होते हैं ये वलन क्या करते हैं आत्र में अफ्शोशन के प्रभावी शेत्र को व्रधी कर देता है जो अफ्शोशन का कारे होता है जो एब्सॉर्प्शन होता है उसको ये क्या करता है इनिशियेट करता है और उसमें व्रधी कर देता है इंपॉर्टेंट है बार वाला पार्ट हैगा जो आत्रवलन है वो चल रही है है ना 23 से 25 तक छोड़ करके आत्रवलन चल रही है अपनी और जो आत्रवलन है उसके बाद में क्या आएगा आएगा शरीर के अंतिम खंड पर एक छोटे से छिदर की रूप में खुलता है इसको गुदा या एनस कहते हैं क केच हुआ कार्बिनिक पदार्टों को भरपूर म्रदा को भूजन की रूप में निगलता है यानि जो म्रदा के कार्बनिक पदार्टों उसको क्या खाता है एज़ा फूड खाता है और आहार नाल से गुजरते समय जो भी पच रहा है पचने दो ठीके पाचे क्रस एंजयम इनищ द्वारा रॉग तत्रीक पच न जन चल रही है ठीके आप क्या होगा भई पाचक जो रस है वह हमारे क्या होते जारे है इसक्रीट होते जा रही है उसके साथ हो मिलते जारे है गालेल जटिल भोजे करणों को जो हम अड़ पता उस्कों काम्प्लेक्क्स होगा अब उस हुआ फिर यह सरलन जो सिंपल मॉलेक्यूल में चेंज हो गए आहां जिली द्वारा अवशोशित हो जाते हैं और उप्योग में लाए जाते हैं हुई बात समझ में आ गई यहां तक देखो आपकी बुक में एक साथ दिया हुआ है ठीक है जिसमें ना तो आप आइडेंटिफ आपकी बुक में इस तरीके से दे रखाए क्या बाते वही है बुक की बाते मैंने अपने आपसे नहीं बनाई है है ना क्योंकि नहीं बना सकते जो बाते होगी अब में इसको कैसे चेंज करू आप चेंज कर सकते हो हां हमने इक इंडिविजुल पॉइंट में इसको थोड़ी महनत तो बनती है बच्छो बिल्कुल बनती डेफिनेटी फिर हमने देखा परिसंशन तंत्र अब हम बात करेंगे इसके परिसंशन तंत्र के बारे में यानि की रक्त का बहाव कैसे होता है तो फ्यारिटीमा के एच्वेकार जो रुधे परिसंशन तंत्र है वो कैसा होगा बंद प्रकार का प्राणी जगत वाले में आपको सब तरह के से मैंने पढ़ाए कि खुला परिसंशन तंत्र क्या होता है यदि बंद परिसंशन की बात करेंगे तो वहां परिसंशन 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 मतलब संकूचन रक्त-परिसंश्रण को एक दिशा में रक्ता है कैसे जिए उनिडिरेक्ष्नल जोती चैसे तंत्र का रजुब होई करेगी और शरीर में, और पॉण तक ले जाएगी और उसस्टेम, उसके पास लेकर जाएगी रुधीर ग्रंथियां, जो रुधीर ग्रंथियां है, चौथे, पाँचवे और छटे बे खंड पर पाई जाती है, अब आपने पाँचो छटा खंड लिखा होगा, तो वहाँ पर आपको ये भी एड़ करना है कि रुधीर ग्रंथियां भी पाई जाती है, ये ग्रंथियां ह Kushik 2 का निर्मान करती है। कोशिक 3 करते हैं हिममोग्लोमिन मनाता है जो हमारे Pigmentation के लिए इंपॉर्टेंट होता है हाई ना और यह क्या बकते हैं इसता है क्या करता है लिए मोगलोविन या उक्सिजन को क्या करता है पमपिंग कां मत्सां करता है इनकी प्रकरती बक्षानविक होती है, कैसी होती है बक्षानविक यानि कि जो फैगोसाटस होती है वैसी, फिर जो हिदे है केचवे में चार जोडी नलिका कार, जो है चार जोडी नलिका कार असंकुचन शील हिदे होता है, असंकुचन यानि किसमें संकुचन नहीं होता है, स तो परिसंच्रन तंत्र है रुधीर परिसंच्रन तंत्र है एक्स्ट्रा समझा रही हूं ठीक है जो किताबील एंग्रिज पड़ी उसके अलावा तो ये क्या होता है बच्छो इधर समझा दू क्या मैं इधर जगी जादा है अपने पास डाइग्रैम नहीं है तो यहां पर लिख लू एक बार परी शंच्रन थीक है अपने पास दो सत्य वह होती है प्रस्ट सत्य है और एक उती है अधर सत्य है यह कहा है extra question इसलिए कि नेट में पूछा जाता है कि भी कहां से blood किस तर्छ िसे flow होगा तो प्रस्ट सत्य है अधर सत्य है ये क्या होगी जो प्रस्ट सत्य है उसके यहां पर ये उपर होगी जो आहर नाल होता है ना आहर नाल लिख दूँ ये आहर नाल के उपर होगी कौन सी जो रुधीर है रुधीर कोशिक आए है और यहां पर अधर सतय पर ये आहर नाल के नीचे होगी ठीक है आया समझ में अब जो बलड का बहाव है ठीक है जो बलड का जाएगा पीछे से आगे की और जाएगा और जब अधर सते पर अपन रुदीर का फ्लो देखेंगे तो ये आगे से पीछे की और जाएगा अभी कैसे याद करोगे अधर ठीक है पर प्रस्ट याद रहेगा अधर प्रस्ट ठीक है आया समझ में तो परिसंचन तंत्र हमने देखा दो सते होती है अप्रस सते और अधर सते वहाँ पर हमने देखा कि ये आहाँ नाल के उपर होता है और यहाँ पर आहाँ नाल के नीच होता है कौन परिसंचन तंत्र में जो रुदीर कोशिक होती है वो फ 4 में देखा है कि यह चार सेंस्टे में संकुचंशिल होती है और फिर सेंस्ट बमने क्या क्या टी इसकी ये चार जोड़ी, चार जोड़ी जो नलिकाएं हैं, जो की बार्वे, तेर्वे और एक मिनिट, सोरी बच्चो, तेर्वे और, sorry, नवे, बार्वे, तेर्वे हैं नवे, बार्वे और तेर्वे खंड पर प्रेजेंट होती है, आया समझ में, देखो हमने क्या बोला कि ज स्वशन तंत्र की नहीं कि दोनों सते हैं रुधीरवाई काई होंगी ठीके वह आगे से पीछे पीछे से आगे के और जाएंगी एक साथ मिल जाएंगी हिदे में जो चार जोड़ी नलिकाएं हैं जो की नवे बार्वे तेरवे खंडवे प्रेजेंट हैं वहां जाकर के मिक्स हो जाएगे और ब्लड का फ्लो करेंगी यह हो गया असका परिशंशन तंत्र की बात करेंगे टिक के घय तोर चोंशन तंतरør होता है के ज मैं विशिर्स का विने पता है ूसमें रुधीर द्वारा संपन होता है जो ब्लड का फ्लो होता है उसी के द्वारा जो गैसु का विने में है वो संपन होता है यहां तक आपको समझ में आ गया आज ही और अभी थोड़ी देर बाद में एक बार सुनो दूसरी बार फटा फट नोट्स बना लो ठीक है जाधा टाइम मत लगा ना क्यों कि जब आप उस सर्जन तंतर से अभी आगे पढ़ोगे उस सर्जन तंतर इसका प्रजणन तंतर इसका तंतरी का तंतर पढ़ोगे तो कन्फियूज हो जाओगे यहां तक एकदम क्लियर कर लो वो बना लो साइड में जो मुने बता है खंड बना लो उसकी कारे लिख लो कि किस-किस में कौन-कौन से खंड में क्या-क्या चीज़े दे रखी है इजी हो जाएगा समझने में फिर जब पन पढ़ेंगे कॉक्रोज और फ्रॉक पढ़ेंगे तो आपको एकदम यह लगे कर कि अच्वा तो मुझे अच्छे से आता है रात में भी पूछलो कौन से खंड में क्या है तब होगा जब आप बनाओगे खुद से ठीक है आप बनाओगे कोई question है तो प्लीज मुझे comment box में लिखो कुछ नई समझ में आ रहा है कुछ और change कर सकते है पढ़ाने के तरीके में तो वो भी मुझे बताना फिर मिलेंगे नए पार्ट के साथ में धन्यवाद